नमस्कार दोस्तों, इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि कौन से क्वेश्चंस ऐसे हैं सर जो BHIC 131 के सब्जेक्ट कोड में पढ़ने चाहिए। वही दो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर पेपर के बेस पर मैं आपको बताऊंगा कि वो क्वेश्चंस कौन-कौन से आने वाले हैं। दो पेपर के बेस पर हम उन्हें डिस्कस करेंगे। एक पेपर होने वाला है आपका जून 2023 का एग्जाम और दूसरा एग्जाम आपका कौन सा होने वाला है, आप कहेंगे सर बिल्कुल ये होने वाला आपका दिसंबर 2023 का एग्जाम, दोनों। और तैयारी आप किसकी कर रहे हैं, जून 2024 की। तो इंपॉर्टेंट जो होंगे उन पर मैं ट्रिपल स्टार यहाँ पर दूंगा। साथ साथ आप उन्हें खुद से सोल्व करने की कोशिश करिए। जल्द ही इसकी एक मैराथन क्लास भी आएगी जिसमें मैं सारे क्वेश्चंस आपको एक ही क्लास में सोल्व करा दूंगा और आपका बेड़ा हो जाएगा पार। चलिए, तो ये चीज़ यहाँ से स्टार्ट करते हैं। इंडियन हिस्ट्री की बात होगी, एंशियंट इंडियन हिस्ट्री है, कहाँ तक है, केवल 300 सीई तक है, है ना। अर्लीस्ट टाइम से स्टार्ट होगी, हड़प्पा सभ्यता से स्टार्ट होगी, बल्कि उससे भी पहले नवपाषाण, पुरापाषाण, मध्य पाषाण संस्कृति से कहानी स्टार्ट होगी और कहाँ तक जाएगी, 300 सीई तक जाएगी, यानी आप कह सकते हैं मौर्यन एम्पायर, सातवाहन शासन तक बस, ठीक है। चलिए, 3 घंटे का आपका पेपर होने वाला है, 100 मार्क्स का पेपर होगा। 5 प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर आपको देने हैं 400 शब्दों में, हर प्रश्न का उत्तर 400 शब्दों में। ओवरऑल पेपर आपका 2000 वर्ड में खत्म हो जाएगा। देखिए, पहला क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट होता है एग्जाम में, हर बार छपता है, इसको देखने की कोशिश करना। पहला क्वेश्चन है archaeological sources, archaeological sources for reconstruction of ancient Indian history. तो आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज के साथ आप लिटरल सोर्सेज और ऐड कर लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन-कौन से सोर्सेज होते हैं इंडियन हिस्ट्री को जानने के। आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज भी होते हैं, ठीक है। इसके अलावा क्या होते हैं, स्कल्पचर्स वगैरह जो है वो आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज में आते हैं। लिटरल सोर्सेज है ना, जितने भी आपके एपिक वगैरह हैं, जो लिटरल सोर्सेज जो कि आप कह सकते हैं लिटरेचर से संबंधित होते हैं, साहित्य से संबंधित होते हैं, वो स्रोत भी आपको करने हैं, वो सोर्सेज भी आपको करने हैं। साथ साथ आर्कियोलॉजिकल के साथ साथ लिटरल, दोनों सोर्सेज में से एक क्वेश्चन एग्जाम में हर बार आता है। देखिए, इसके अलावा पैलियोलिथिक हो, नियोलिथिक हो या मीसोलिथिक हो, तीनों में से एक कल्चर जरूर आता है, इंपॉर्टेंट है, है ना। और वो भी किसके कंटेक्स्ट में, in the context of India. कोई सा भी पार्ट इंडिया का हो सकता है, कश्मीर वैली से लेके साउथ इंडिया तक की बात यहाँ पर हो रही है। पर याद रखना तीन टाइप्स ऑफ कल्चर है, पैलियोलिथिक कल्चर, पुरापाषाण काल, मीसोलिथिक कल्चर और आपका नियोलिथिक कल्चर। तीनों कल्चर में से एक क्वेश्चन 100% आएगा। अब एक बात बताइए, दो क्वेश्चन तो फिक्स हो गए एग्जाम के। एक हो गया आप कहेंगे सोर्सेज ऑफ इंडियन हिस्ट्री, एक क्वेश्चन तो क्या हो गया आप कहेंगे sir sources of Indian history से एक क्वेश्चन तो डन है। दूसरा क्वेश्चन कल्चर से डन है। तीसरा क्वेश्चन कहां से आएगा? तीसरा क्वेश्चन या तो आपसे पूछा जाएगा salient feature, salient feature of later Vedic period, या फिर डायरेक्ट आएगा वैदिक पीरियड, वैदिक पीरियड, ठीक है। एक क्वेश्चन यहां से डन है। तो तीन टाइप के सवाल है और तीन के अंदर दो दो क्वेश्चन, तीन तीन क्वेश्चन है। Archaeological sources of Indian history लिखो अपनी कॉपी में, archaeological sources of Indian history, next literal sources of Indian history, next palaeolithic period यानी palaeolithic culture, neolithic culture, mesolithic culture, then salient features of Vedic period, salient feature of later Vedic period. Clear दोस्त? चलिए सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट यहीं बता रहा हूं मैं आपको। देखिए कौटिल्य की अर्थशास्त्र हो चाहे मेगस्थनीज की इंडिका हो, दोनों में से एक क्वेश्चन हर बार आ रहा है। मेहरगढ़ क्या होता है, मीसोलिथिक कल्चर, देखिए कहा था ना मैंने ग्रेट बाथ ऑफ मोहनजोदड़ो, ये और ये, ये ऐसे क्वेश्चन ये चेंज होते रहते हैं। ये क्वेश्चन क्या होते रहते हैं दोस्तों, चेंज होते रहते हैं, पर ये कौटिल्य की अर्थशास्त्र और मीसोलिथिक कल्चर ये इंपॉर्टेंट दो क्वेश्चन है। देखिए एक दो क्वेश्चन चेंज करना पड़ता है, वरना ऐसा लगेगा पुराना पेपर ही डाल दिया है, नया पेपर बनाने की कोशिश ही नहीं की गई, वही क्वेश्चन उठा के एज इट इज क्या कर दिए गए हैं, पुट कर दिए गए हैं। ये आपके सामने बात है। सेक्शन सेकंड देखिए, discuss the emergence of new social groups in the sixteen आपके सिक्स सेंचुरी बीसी, यानी 600 बीसी, 600 बीसी पीरियड के आसपास कौन से कौन से नए सोशल ग्रुप्स आए। तो आपको पता है फार्मर ग्रुप यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा, और जो चरवाहा बस्तियां होती हैं वो आपको देखने के लिए मिलेगी। ढेर सारे आपके सोशल ग्रुप्स आए, वो आपको बताने। नया क्वेश्चन है अलेक्जेंडर इन्वेजन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वो भी इंडिया में। पोरस वाला युद्ध आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा। अलेक्जेंडर का आक्रमण कहाँ हुआ भारत में, वो भी कौन से इलाके में हुआ था पता है आपको, नॉर्थ वेस्ट में, जहां पर आज के समय में आपको देखने के लिए मिलेगा पाकिस्तान वाला, बलूचिस्तान वाला जो इलाका वहां पर। ठीक दोस्त, उस वाले इलाके की बात हो रही है। नेक्स्ट देखिए, आठ ही क्वेश्चन होते हैं ना, हाँ ठीक है। नेक्स्ट देखिए, how would you define an empire. Empire क्या होता है, मौर्यन एम्पायर क्या होता है, इसके रेफरेंस में आपको बताना इंपॉर्टेंट है। मौर्यन एम्पायर से हर बार एग्जाम में दो क्वेश्चन आते हैं, एक डायरेक्टली आता है, एक इसके प्रशासन को लेकर। देखिए अशोक का धम्म कहाँ से क्वेश्चन है, मौर्यन एम्पायर से। एरियन की इंडिके क्या है दोस्तों, मौर्यन एम्पायर से क्वेश्चन है। इसके अलावा ये दोनों क्वेश्चन भी आपके मौर्यन एम्पायर इसलिए इंपॉर्टेंट हो गया, ठीक है। सातवाहन एडमिनिस्ट्रेशन, ये एक नया टाइप का क्वेश्चन है। कुषाण शासक, कुषाण का क्वेश्चन मैंने आपको कराया था, मैं फिर करा दूंगा, HINDI MEDIUM वालों को कराया था, INGLISH MEDIUM वालों को नहीं कराया। कुषाण में सबसे ही जो आप कह सकते हैं फेमस इनका किंग हुआ है वो कौन है आपके, कनिष्क। तो सम्राट कनिष्क जो है आपको उनके बारे में आपको पता होना चाहिए, एम्परर रहे हैं, ठीक है। उम्मीद है पेपर आपको समझ में आया होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर की, ये भी आपका क्या होने वाला है, INGLISH MEDIUM में आपके लिए आएगा। चलिए, हम्म, ये लेटेस्ट पेपर है, दिसंबर 2023 का पेपर है। यहाँ से क्वेश्चन काफी रिपीट आपको देखने के लिए मिलेंगे। जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ उन्हें आपको अटेम्प्ट कर लेना है अभी से, भले ही पेपर में कुछ वक्त है लेकिन फिर भी कोशिश कीजिए कि सब कुछ अभी से आप कवर करके चलें। डन दोस्त, आगे बढ़ते हैं, चीजों को समझेंगे। देखिए BHIC 131, BHIC 131, history of India from earliest times to up to 300 CE तक, ठीक है। क्वेश्चंस पे आते हैं, 400 शब्दों में क्वेश्चन करना होगा, 3 से 4 pages. What are the basic physiographic divisions of India? बताइए भारत की फिजियोग्राफिक संरचना आपको पता होनी चाहिए। एक तरफ हिमालयन, दूसरी तरफ आप कहेंगे क्या बे ऑफ बंगाल आपको दिखाई देगी, फिर अरेबिक सी दिखाई देगा, है ना। इसके अलावा नॉर्थ ईस्ट में आपको दिखाई देंगे क्या माउंटेन्स है ना, नीचे आपको प्लेट्यू, डेक्कन प्लेट्यू दिखाई देगा। तो ये चीज़ें हैं फिजियोग्राफिक डिविजन्स और geographic influence by Indian history. बताइए किस तरीके से ज्योग्राफी ने इन्फ्लुएंस किया है इंडियन हिस्ट्री को, यानी कनेक्शन बिटवीन इंडियन हिस्ट्री और ज्योग्राफी। ठीक है, ये क्वेश्चन नया टाइप का डाला गया, पहला क्वेश्चन। ठीक है, डराने के लिए क्वेश्चन, बाकी क्वेश्चन देखना आसान होंगे। Discuss the geographical spread of Harappan civilization. बताइए हड़प्पा सिविलाइजेशन ज्योग्राफी के तौर पर कहां कहां तक फैली थी, ये आपको बताना है। What are its material characteristics, बताइए इसकी मटेरियल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या थी। ठीक है, रेफरेंस किसका लेना दोस्त, हड़प्पा सभ्यता और मोहनजोदड़ो की सभ्यता का रेफरेंस आपको लेना है। What are the salient features of early Vedic period, repeat question, मैंने आपसे कहा था ना, या तो लेटर आएगा या फिर अर्ली वैदिक पीरियड आएगा, है ना। क्वेश्चन सेम ही पैटर्न का रहता है, सलाइंट फीचर्स ही आपसे पूछे जाते हैं, सलाइंट फीचर्स पूछे जाते हैं। ठीक, चलिए इसके अलावा इनमें कौन कौन से क्वेश्चन रिपीट है आप देखिए। मेगालिथिक कल्चर जो है, मीसोलिथिक भी कहते हैं जिसको, नियोलिथिक कल्चर्स ऑफ इंडिया, दोनों क्वेश्चन मैंने आपको बताया था, बार बार एग्जाम में छपते हैं। आयरन टेक्नोलॉजी, इट्स इंपैक्ट, और ये महावीर जैन जो कि आपको पता है ट्वेंटी फोर्थ आप कह सकते हैं धर्मगुरु रहे हैं जैन धर्म के। ये न्यू टाइप के क्वेश्चन दो डाले जाते हैं हमेशा, इन दो, दो रिपीटेड आपको देखने के लिए मिलेंगे, दो न्यू टाइप के होंगे, दो क्वेश्चन रिपीट, दो क्वेश्चन न्यू टाइप के। बात समझ में आई या नहीं आई? डन दोस्तों। तो महावीर जैन के बारे में आपको बताऊंगा ही, और आपको पता है आयरन टेक्नोलॉजी बहुत बाद में जाके डेवलप हुई थी। हड़प्पा सिविलाइजेशन में केवल कांसा चलता था आपका, कांस्य युगीन सभ्यता रही है हड़प्पन सिविलाइजेशन। क्लियर दोस्त, आगे चलते हैं। देखिए what were the reasons for the rise of Buddhism, आप बताइए reasons for rise of Buddhism, Buddhism की शुरुआत क्यों हुई? क्योंकि आपको पता है उस समय सनातन धर्म था और जो जैन धर्म था उसमें काफी कुरीतियां थी, बहुत ज्यादा फॉल्ट्स थे। उस, उन फॉल्ट्स को आप कह सकते हैं उनसे दूर हटने के लिए लोगों ने बुद्धिज्म की तरफ अपना रुख अपनाया था। उसके रीजंस बताने हैं। Salient feature of Mauryan administration, मैंने कहा था मौर्य साम्राज्य से एक क्वेश्चन डन है, या तो उसका एडमिनिस्ट्रेशन पूछा जाता है या फिर डायरेक्टली कहते हैं मौर्यन साम्राज्य के बारे में बताओ। Write an essay on the evolution of political society in early Tamilakam. Tamilakam के ऊपर क्वेश्चन इस बार आने की संभावना है क्योंकि दक्षिण भारत का संगम साहित्य आपने पढ़ा होगा, उसमें तमिलम साम्राज्य की जानकारी है। तमिलनाडु को तमिलम के नाम से जाना जाता था। बात समझ में आई या नहीं आई? आप कहेंगे डन सर, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। लास्ट क्वेश्चन जो आपको पेपर में ऊर्जावान बनाएगा, मैंने कहा था दो क्वेश्चन रिपीट होते हैं नॉर्मली और बाकी के क्वेश्चन नए होते हैं। बात करें मेगास्थनीज की इंडिका, ये आपको पता है मेगास्थनीज जो कि सेल्यूकस निकेटर के राजदूत थे, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे, पुस्तक लिखी थी इंडिका, रिपीट क्वेश्चन मौर्यन साम्राज्य से। इंडो ग्रीक ये नया क्वेश्चन है, और ये जो रोमन कॉइन्स है ये भी नया क्वेश्चन है।
तीन तीने कॉन्सेप्ट जो है दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आपको पता है दक्षिण भारत के तमिलम साम्राज्य में एक ब्राह्मण व्यवस्था थी जिसमें ब्राह्मणों को तीन स्टेज दी गई थी, तीन लेवल्स में बांट दिया गया था, दैट इज कॉल्ड तीने प्रणाली। ठीक है दोस्त, तो ये मैं आपको कॉन्सेप्ट क्लास में कराऊंगा। उम्मीद है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे। इन्हीं क्वेश्चन को जिस व्यक्ति ने जून 2023 का पेपर, दिसंबर 2023 का पेपर पूरा सोल्व कर लिया रिटर्न में, बुक से कीजिए, हमारी बुक नोट्स देख के कीजिए, पेड नोट्स ले लीजिए, या फिर किसी भी तरीके से आप इन तीन दो क्वेश्चन पेपर को सोल्व कर लीजिए, आपका बेड़ा हो जाएगा पार और आप हो जाएंगे अच्छे मार्क्स वाले व्यक्ति। तो आज के लिए केवल दोस्त इतना ही। अगर आपको क्लास चाहिए कॉन्सेप्ट क्लास इंग्लिश मीडियम में तो आप कमेंट कर सकते हैं, हिंदी मीडियम में चाहिए तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।